So hello traders, welcome to the video. आज की वीडियो में हम लोग 25 नवंबर थर्सडे के लिए पांच बहुत ही बढ़िया स्टॉक्स देखने वाले हैं। वीडियो में मैं जहां पे भी आपको entry, stop loss and target बताने वाला हूं, अगर आप उसके अकॉर्डिंग ट्रेड करेंगे तो कल के ट्रेडिंग सेशन में आप एक बहुत ही बढ़िया पैसा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर आप हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सिंपली वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो हमेशा की तरह पहले हम लोग ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट देखेंगे। तो निफ्टी में आज फर्स्ट हाफ में कुछ अच्छी खास मूवमेंट देखने को नहीं मिली, पूरे दिन एक रेंज में मूवमेंट किया, लेकिन सेकेंड हाफ में बहुत ही बढ़िया डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिली है। अगर ओवरऑल डेली की कैंडल देखें तो आज भी जो कैंडल बनी है वो कहीं ना कहीं बेरिश कैंडल बनी है। मैंने आप लोगों से पहले ही बोल रखा है कि अराउंड 17,600 के पास एक बहुत ही बढ़िया रेजिस्टेंस है आवरली टाइम फ्रेम में। देखिए अगर आप देखें तो एग्जैक्ट वहीं तक मूवमेंट हुई स्लो करके, फिर जैसे ही रेजिस्टेंस के पास आया अराउंड 17,600 एक बढ़िया साफ डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिली। तो जो क्लोजिंग हुई है फ्रेंड्स वो कहीं ना कहीं 17,350 के पास हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, क्योंकि डाउन साइड की मूवमेंट अभी भी बची है। 17,400 का एक सपोर्ट था, उसका भी हम लोग को ब्रेकडाउन देखने को मिला है। सो ओवरऑल अभी भी जो सेंटीमेंट है वो कहीं ना कहीं डाउन साइड का ही हम लोग मान के चलेंगे और जो भी स्टॉक्स को हम लोग ट्रेड करने वाले हैं वो कहीं ना कहीं ओवरऑल मार्केट के कंटेक्स्ट में ही रहने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, हम लोग का जो पहला स्टॉक है that will be Zeel Entertainment. अगर आप देखें तो one two three four and five time इसको टच कर चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि पिछले दो दिनों से एक बढ़िया अपसाइड की रैली देखने को मिली है। छोटा सा पुल बैक हुआ, फिर अपसाइड की मूवमेंट हुई और कहीं ना कहीं जो क्लोजिंग हुई है वो रेजिस्टेंस के पास ही हुई है। सो एक परफेक्ट सिचुएशन है। अगर इसको ब्रेकआउट करता है रेजिस्टेंस को तो हम लोग को अपसाइड में बहुत ही बढ़िया टारगेट देखने को मिलेंगे। और देखिए दूसरी कंडीशन क्या है कि एरिया ऑफ इंटरेस्ट है अमोंग बायर्स एंड सेलर्स, ये प्राइस अराउंड 337 के करीब। तो अगर इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाता है तो जैसा कि आप जानते हैं कि रेजिस्टेंस का अगर शेयर रिस्पेक्ट दिखाएगा तो डाउन साइड में भी बढ़िया टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। डिपेंड करता है कि ओवरऑल मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है और शेयर उसको कैसे रिस्पेक्ट दिखाता है। सो जील को हम लोग बाइंग करेंगे 337 के ऊपर, टारगेट्स होंगे हमारे 339 एंड 340। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 334 का एक स्विंग लो। वहीं पे आपको शॉर्ट सेल करना है बिलो 335, टारगेट्स होंगे हमारे 333 एंड 332। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 338 का एक स्विंग हाई। सेकेंड स्टॉक है हम लोग का टीसीएस। अगर आप देखें तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट का फॉर्मेशन है और इसको भी कहीं ना कहीं शेयर ने 4 टू 5 टाइम्स रिस्पेक्ट दिखा दिया है। सो ये भी एक परफेक्ट सिचुएशन है। और अगर हम लोग आज की सेकेंड लास्ट कैंडल देखें तो इसने सपोर्ट का ब्रेकडाउन भी किया है और लास्ट कैंडल भी सपोर्ट के नीचे ही क्लोज हुई है। तो ये एक परफेक्ट सिचुएशन है। अगर इस ब्रेकडाउन को कंटिन्यू करेगा तो आपको शॉर्ट सेल करना है बिलो 796। टारगेट्स होंगे हमारे 792 एंड 790। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 801 का एक स्विंग हाई। वहीं पे अगर इस सपोर्ट का रिस्पेक्ट दिखाता है और अपसाइड में मूवमेंट देखने को मिलती है तो आप बाइंग कीजिएगा 802 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 806 एंड 808। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 797 का एक स्विंग लो। तीसरा स्टॉक जो रहेगा हम लोग का that will be Chola finance. एक सपोर्ट का फॉर्मेशन है, 1 2 3 4 5 टाइम टच कर चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर हम लोग अपसाइड से ड्रॉ कराएं तो एक डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन होता है। डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं सेलर्स इसमें एक्टिव हैं एज कंपेयर टू बायर्स। तो चोला फिनांस को हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे बिलो दिस सपोर्ट रेंज. 585 के नीचे आपको शॉर्ट सेल करना है। टारगेट्स होंगे हमारे 582 एंड 580 एंड स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 589 का एक स्विंग हाई। वहीं पे अगर इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट दिखाता है और इस ट्रायंगुलर पैटर्न को ब्रेकआउट करता है तो भी हम लोग एक बढ़िया पैसा बना सकते हैं। आपको बाइंग करनी है 590 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 593 एंड 595। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 586 का एक स्विंग लो। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा हम लोग का हैवेल्स। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट का फॉर्मेशन है। यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन किया, एक अच्छा टारगेट देखने को मिला। अगर आप देखें तो यहाँ पे भी एक सपोर्ट है और फिर यहाँ से एक पुल बैक हुआ और दोबारा सपोर्ट का फॉर्मेशन हुआ है। सो हैवेल्स में भी अगर सपोर्ट का ब्रेकडाउन होता है तो एक बढ़िया डाउन साइड में हम लोग प्रॉफिट कैप्चर कर सकते हैं। लगभग डेढ़ परसेंट की, डेढ़ परसेंट का प्रॉफिट बहुत होता है। तो आपको शॉर्ट सेल करना है बिलो 1359। टारगेट्स होंगे हमारे 1352 एंड 1348। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 1366 का एक स्विंग हाई। वहीं पे अगर इस सपोर्ट का रिस्पेक्ट दिखाता है और अपसाइड की मूवमेंट आपको देखने को मिलती है, जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, this price is area of interest among buyers and sellers, so we will buy around 1365। Targets होंगे हमारे 1372 एंड 1376। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 1358 का एक स्विंग लो। सो फ्रेंड्स, कल का जो हमारा फिफ्थ एंड लास्ट स्टॉक है that will be M N M finance. एक 15 मिनट के टाइम फ्रेम में बहुत ही बढ़िया सपोर्ट का फॉर्मेशन हुआ है। और अगर हम लोग डेली के टाइम फ्रेम में जाएं तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मार्केट से कोई मतलब नहीं है, लगातार डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिल रही है। आज भी एक बहुत ही बढ़िया डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिली। सो एम एन एम फाइनेंस को हम लोग आइडियल सिचुएशन में शॉर्ट सेल करेंगे बिलो 167। टारगेट्स होंगे हमारे 166 एंड 165। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 168.5 का एक स्विंग लो। देखिए यहाँ पे आपके टारगेट छोटे नहीं है, एक एक पॉइंट के अगर आपके टारगेट हैं तो उस टारगेट को छोटा नहीं बोलते हैं। अगर शेयर का प्राइस 100 रुपये का है तो आपको अगर 1 रुपये का टारगेट मिलता है तो 1% एक बहुत ही बढ़िया मूवमेंट होती है। वहीं पे अगर अपसाइड की मूवमेंट दिखाता है अराउंड दिस सपोर्ट लाइन तो आपको बाइंग करनी है 168 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 169 एंड 170। स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 166.5 का एक स्विंग लो।
तो फ्रेंड्स, आज के स्टॉक की परफॉर्मेंस देखने से पहले अगर आप कंसिस्टेंट बेसिस पे एक इंडिपेंडेंट एंड प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं, अगर आपके पास स्ट्रैटेजी नहीं है, स्टॉक सिलेक्शन मेथड्स नहीं है, कैसे एक प्रोफेशनल तरीके से Trading को अप्रोच किया जाता है, pre and post market analysis कैसे करते हैं, price action from basic to advance और सभी इंपॉर्टेंट कैंडल स्टिक्स पैटर्न्स जो कहीं ना कहीं Trading में काम आते हैं, अगर आपको इन चीज़ों पे मास्टरी नहीं है और अगर आप एक independent and consistent profitable trader बनना चाहते हैं तो आप हमारे the complete pro trader course को ऑप्ट कर सकते हैं। डिटेल्स आपको स्क्रीन पे दिख रही होंगी। तो अगर आप चाहें तो इस मंथ के लास्ट बैच में ज्वाइन हो सकते हैं और अपनी Trading में एक बहुत ही बढ़िया एज बना सकते हैं। सो गाइज, ये हमारा Telegram Channel है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सिंपली वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो आपको सर्च करना है आके Trading techstreet Telegram में, आप वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं। सो, पहला स्टॉक था हम लोग का एम एफ एस एल, अपने को बाइंग करनी थी 954 के ऊपर। सो शेयर ने जैसे ही 954 के लेवल को क्रॉस किया, शेयर ने हाई बनाया है 962.5 के करीब। तो जो भी हमारे दो टारगेट्स थे 959 एंड 962, दोनों टारगेट बहुत ही आसानी से अचीव हुए हैं। नेक्स्ट स्टॉक था हम लोग का एम जी एल। सो हमें बाइंग करनी थी 944 के ऊपर। जैसे ही 944 का लेवल ट्रिगर हुआ, शेयर ने पहला हाई बनाया 950 के करीब एंड सेकेंड हाई बनाया है 952.5 के करीब। तो जो भी हमारे दो टारगेट्स थे 949 एंड 952, दोनों टारगेट आसानी से अचीव हुए हैं। नेक्स्ट स्टॉक था हम लोग का एम एन एम। एक ह्यूज गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, तो we have to wait for a swing high and swing low. ये आपका स्विंग लो बन गया। अब आपको यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है, ये आपने स्विंग हाई स्टॉप लॉस लगा दिया और अकॉर्डिंगली छोटा सा पुल बैक हुआ, स्टॉप लॉस आपका नहीं हुआ। पहला टारगेट आपका यहाँ अचीव हुआ, सेकंड टारगेट आपका कहीं ना कहीं यहाँ अचीव हुआ। एंट्री थी आपकी 896 के करीब, पहला लो बनाया शेयर ने 892.5 के करीब एंड सेकंड लो बनाया है 891.25 के करीब। तो अकॉर्डिंगली जो भी हमारे टारगेट्स थे, जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं, उसके हिसाब से हमारा प्रॉफिट हुआ है। अब देखिए अकॉर्डिंगली का मतलब क्या होता है, तो देखिए अगर market gap up and gap down होता है, अगर आपके stocks gap up and gap down होते हैं, we have to wait for a swing high and swing low. आपने वेट किया स्विंग हाई स्विंग लो बनने का, अब स्विंग हाई क्रॉस करेगा, आपका बाइंग का लेवल आता है तो आपको बाइंग करनी है, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा स्विंग लो जो नया वाला आज बना है। टारगेट्स आपको वहाँ से शिफ्ट करने पड़ेंगे क्योंकि जो आपको टारगेट्स मैंने दिए हैं वो वहाँ से चेंज हो गया है क्योंकि मार्केट हो गया है गैप अप। बात समझिए, केवल मेरे स्टॉक्स देने से काम होने वाला नहीं है जब तक आप चीज़ों को नहीं समझेंगे और अप्लाई करेंगे। तो स्विंग हाई पे आपको बाइंग करनी है, मान लीजिए स्विंग हाई बना 505, अब आपको वहाँ से अपने टारगेट्स को कैलकुलेट करना है। 0.5 से 1% के बीच में आप दो टारगेट रख सकते हो। बहुत ही बढ़िया टारगेट्स होते हैं, अगर आप बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करते हो तो बहुत ही हैंडसम प्रॉफिट आप बना सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक था हम लोग का गेल। तो गैस गेल में तो एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, उसके बाद लगातार एक फास्ट मूवमेंट अपसाइड चलता गया चलता गया, तो उसमें हमारा कहीं पे भी ट्रेड नहीं बना है। लास्ट स्टॉक था हम लोग का सन फार्मा। तो देखिए गाइस, सन फार्मा में हमें 792 पे बाइंग करनी थी, स्टॉप लॉस हुआ है। लेकिन एक चीज़ समझिए, ध्यान से समझिएगा, एक कोट मेरा याद रखिएगा Trading में, अगर आपके ट्रेड लेने से पहले डेढ़ परसेंट, दो परसेंट की एक अच्छी मूवमेंट लगातार हो चुकी है, तो आपको वेट करना पड़ेगा। या तो आप ट्रेड को छोड़ दीजिए या तो ट्रेड को जाने दीजिए, स्विंग हाई बनाए फिर नीचे आएगा और फिर अगर दोबारा स्विंग हाई को क्रॉस करेगा then only we can buy. तो अगर आपको 792 पे बाइंग करनी है और अगर आप देखें तो पहले से ही लगभग डेढ़ परसेंट की मूवमेंट हो चुकी है। तो मैंने क्या बोला, ट्रेड लेने से पहले अगर एक डेढ़ परसेंट की मूवमेंट हो चुकी है, we have to wait for a swing high, फिर नीचे आए फिर क्रॉस करेगा, then only we can buy. तो क्या हुआ सर, इसमें स्विंग हाई बना, आपको उसके बाद कहीं पे भी स्विंग हाई क्रॉस होता हुआ नहीं दिख रहा है, तो बाइंग की कंडीशंस तो हमारी यहाँ पे अचीव नहीं हुई। अब बात समझिए, लोग क्या करते हैं कि आपको बाइंग लेवल बता देते हैं, सेलिंग लेवल बता देते हैं, और मैक्सिमम टाइम लोगों के स्टॉप लॉस क्यों होते हैं, क्योंकि आपको ये नहीं पता है कि ट्रेड को एग्जीक्यूट कैसे करना है, कंडीशन चेंज होती है, मार्केट के हिसाब से आपको चीज़ों को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो सन फार्मा में हमारा बाइंग का लेवल ट्रिगर नहीं हुआ, 786 के नीचे आपको शॉर्ट सेल करना था। जैसे ही 786 का लेवल ट्रिगर हुआ, शेयर ने फर्स्ट लो बनाया 784, सेकेंड लो बनाया आपका 777 के करीब। तो जो भी हमारे दो टारगेट्स थे सन फार्मा में बहुत आसानी से अचीव हुए और कहीं ना कहीं हमें एक्स्ट्रा पॉइंट फाइव परसेंट की मूवमेंट देखने को मिली। सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, मुझे आप लोगों को इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बतानी थी कि हम लोग सीरीज़ ला रहे हैं जिसमें हम लोग पूरा technical analysis from basic to advance, price action from basic to advance, कैसे पोजीशन साइजिंग को मैनेज किया जाता है, risk management, money management, high probability trading practices, candle sticks pattern, support and resistance, trend line, सभी चीज़ें स्टेप वाइज सीरीज़ में कवर करेंगे। तो आपको हमारे चैनल से वो सभी चीज़ें मिलने वाली हैं, जिसके लिए बस आपको एक चीज़ करनी है कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है। सभी चीज़ें स्टेप वाइज आएंगी, सीरीज़ में आएंगी, कंसिस्टेंट बेसिस पे आएंगी, जिससे आप इंटरवल्स के साथ अच्छे तरीके से चीज़ों को लर्न कर सकें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिएगा। एम है हमारा कम से कम 500 लाइक्स। एंड वीडियो आपको कैसी लगी डेफिनेटली आप कमेंट करके हमें बताइए। अगर आपकी कोई क्वेरी है, स्टिल अगर आपका कोई क्वेश्चन है, देन ऑल्सो आप कमेंट करके बताइए, मैं डेफिनेटली आपको पर्सनली आंसर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, हम लोग कल मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए कुछ अच्छे स्टॉक्स के साथ। Till then, thanks for watching this video, bye bye.